नमस्कार बच्चों, आज हम आपकी व्यवसायिक अध्ययन के पुस्तक का छठा अध्याय, व्यवसाय का सामाजिक उत्तरदायित्व व व्यवसायिक नैतिकता शुरू करने जा रहे हैं। बच्चों, यदि आप इस अध्याय के नाम को देखें तो आप इसके नाम से ही इसकी रोचकता का अनुमान लगा सकते हैं। यह एक बहुत ही रोचक अध्याय है, क्योंकि यदि आप सोचें तो एक आम अवधारणा यह है कि व्यवसाय का अर्थ तो हुआ लाभ कमाना, पैसे कमाना, संपत्ति एकत्र करना, और यहाँ हम बात कर रहे हैं व्यवसाय के सामाजिक उत्तरदायित्व की, उसकी नैतिकता की। तो कई लोगों के लिए तो ये अध्याय का नाम ही अपने आप में एक विरोधाभास उत्पन्न कर सकता है कि एक तरफ व्यवसाय तो दूसरी तरफ नैतिकता कैसे हो सकती है। क्या दोनों का कोई मेल है? क्या दोनों एक दूसरे से संबंधित हो सकते हैं? इस अध्याय में हम यही देखने की कोशिश करेंगे। इस अध्याय को पढ़कर आप यह समझ पाएंगे कि नैतिकता व उत्तरदायित्व ना केवल व्यवसाय का एक अभिन्न अंग है, बल्कि वो व्यवसाय की सफलता के लिए भी अनिवार्य है। व्यवसाय के लिए नैतिकता की यदि हम बात करें तो उससे पहले एक बार नैतिकता शब्द को समझ लेते हैं। जब हम नैतिकता की बात करते हैं तो हमारा अर्थ होता है किसी कार्य को करते वक्त सही गलत की एक समझ या सोच जो हमारे मन में होती है, जो हमें उस कार्य को करने या ना करने के लिए प्रोत्साहित करती है, वो हमारी नैतिकता है। अर्थात यदि मैं किसी कार्य को करने जा रहा हूं तो क्या वो करना सही होगा? यदि वो सही होगा तो फिर मैं उस कार्य को करूंगा, और यदि मेरे मन में यह विचार आता है कि यह सही नहीं होगा तो मैं उस कार्य को नहीं करूंगा। तो यह मेरी समझ है और मेरी समझ के अनुसार ये मेरी नैतिकता है। नैतिकता एक मनुष्य में अपने समाज, अपने परिवार व अन्य ज्ञान के जरिए विकसित होती है। हर किसी के लिए नैतिकता अपनी अपनी एक सीमा के अंदर निर्धारित होती है। हर किसी के लिए किसी कार्य को करते वक्त सही गलत की एक अपनी पहचान या सोच होती है। ठीक उसी प्रकार व्यवसाय में भी नैतिकता देखी जाती है। एक व्यवसाय जब लाभ अर्जित करने के लिए अपनी क्रियाओं को करता है तो उन क्रियाओं को करते वक्त सही गलत की एक पहचान होना, समाज को ध्यान में रखते हुए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इसकी पहचान होना व्यवसाय की नैतिकता कहलाती है। ये बात सच है कि प्रत्येक व्यवसाय को लाभ अर्जित करने के लिए अनेक क्रियाएं, चाहे वो औद्योगिक है या वाणिज्यिक है, ये सभी क्रियाएं करने का अधिकार मिलता है। एक व्यवसाय लाभ अर्जित करने के लिए अनेकों क्रियाएं कर सकता है, सवाल यह है कि यह अधिकार उसे कहाँ से मिलता है? और इसका जवाब यह है कि यह अधिकार उसे समाज से मिलता है। व्यवसाय को समाज से अधिकार प्राप्त होता है कि वह अपने लाभ अर्जित करने के लिए अनेक क्रियाएँ या जो क्रियाएँ उसे ठीक लगे वो कर सकता है। लेकिन फिर यहाँ व्यवसाय की नैतिक ज़िम्मेदारी यह होती है कि वह इस बात का ध्यान रखे कि वह कोई ऐसी कार्यवाही ना करे जो समाज के दृष्टिकोण से अवांछनीय मानी जाएँगी। तो नैतिकता एक व्यवसाय को यह मार्गदर्शन प्रदान करती है कि समाज व सामाजिक उत्तरदायित्वों को ध्यान में रखते हुए किन कार्यों को करना सही होगा व किन को करना सही नहीं होगा। यहाँ पर फिर बात आ जाती है सामाजिक उत्तरदायित्व की। सामाजिक उत्तरदायित्व का अर्थ उन नीतियों का पालन करना, उन निर्णयों को लेना या उन कार्यों को करना है जो समाज के लक्ष्यों व मूल्यों की दृष्टि से वांछनीय है। अगर मैं इसे और सरल भाषा में बोलूँ तो एक व्यवसाय समाज के लक्ष्यों, उद्देश्यों, उसकी इच्छाओं आदि से जुड़ी हुई बातों को ध्यान में रखते हुए अपनी नीतियों को बनाता, वह पालन करता है, वह अपने निर्णय लेता है। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि व्यवसाय अपना सामाजिक उत्तरदायित्व निभा रहा है। अर्थात व्यवसाय को समाज के लक्ष्यों, यानी समाज क्या चाहता है, समाज के लिए क्या सही है या क्या नहीं सही है, इनको ध्यान में रखते हुए जो चीज़ें, जो क्रियाएँ, जो निर्णय समाज की दृष्टि से वांछनीय हो, उन्हें करना उसकी तरफ़ से अपना उत्तरदायित्व निभाना कहलाता है। और यही बात कुछ लोगों के लिए उस सर्वमान्य विचारधारा से विपरीत हो जाती है, जहाँ यह माना जाता है कि व्यवसायों का तो एकमात्र उद्देश्य होता है पूंजीपतियों के लिए अधिक से अधिक लाभ कमाना। जब कोई व्यवसाय चलता है तो उसके पीछे का मकसद क्या है? कि जो उसके स्वामी हैं, जो पूंजीपति हैं, उनके लिए अधिक से अधिक लाभ अर्जित किया जाए। तो ऐसे में ऐसा लगता है कि जनता के हित के बारे में सोचना, समाज के बारे में सोचना उससे असंबंधित है, यानी उससे अलग है। व्यवसाय का काम तो लाभ अर्जित करने का है, तो सामाजिक उत्तरदायित्व तो उससे अलग हुआ। लेकिन ऐसा नहीं है। हम जैसे जैसे इस अध्याय में आगे बढ़ेंगे, हम यह देखेंगे कि कैसे सामाजिक उत्तरदायित्व एक व्यवसाय के लिए बहुत अनिवार्य होते हैं। सामाजिक उत्तरदायित्व का अर्थ समझने के बाद यह ध्यान रखना भी जरूरी है कि जब हम सामाजिक उत्तरदायित्वों की बात करते हैं तो हम कानूनी उत्तरदायित्वों की बात नहीं कर रहे हैं। कानूनी उत्तरदायित्वों की अपेक्षा सामाजिक उत्तरदायित्व अधिक विस्तृत होते हैं। कानूनी उत्तरदायित्व तो वो उत्तरदायित्व हैं जो एक व्यवसाय को इसलिए पूरे करने पड़ते हैं क्योंकि यदि वो नहीं करेगा तो वह कानून की अवमानना होगी और फिर उसके लिए दंड का प्रावधान होगा। तो कानूनी बातों का पालन करके केवल कानून को मानकर कानूनी उत्तरदायित्व तो पूरे किए जा सकते हैं, लेकिन सामाजिक उत्तरदायित्व उससे कहीं आगे या परे होते हैं। इन्हें केवल कानून का पालन करके पूरा नहीं किया जा सकता, बल्कि इनमें कानून का पालन करने के अलावा ऐसे कई तत्व शामिल हैं जो समाज के हितार्थ में होते हैं, जो समाज की भलाई के लिए होते हैं, भले ही कानून उनके बारे में ना कहे। तो सामाजिक उत्तरदायित्व कानूनी उत्तरदायित्वों की अपेक्षा अधिक विस्तृत होते हैं। अब आइए बात करते हैं सामाजिक उत्तरदायित्व की क्या आवश्यकता है। जैसा कि मैंने कहा, यह बहुत समय से वाद विवाद का विषय रहा है कि व्यवसाय को सामाजिक उत्तरदायित्व के बारे में सोचना चाहिए या नहीं। कुछ लोग या कुछ संगठन या कुछ पक्ष सामाजिक उत्तरदायित्व को व्यवसाय का हिस्सा मानते हैं, जबकि कुछ नहीं मानते। कुछ लोग सामाजिक उत्तरदायित्व के पक्ष में तर्क देते हैं, कुछ इसके विपक्ष में तर्क देते हैं। आइए हम दोनों तर्कों पर चर्चा करें और खुद सोचें कि क्या सामाजिक उत्तरदायित्व व्यवसाय के लिए आवश्यक है। यदि हम इसके पक्ष में बात करें तो कुछ मुख्य बिंदु इस प्रकार निकल कर आते हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि सामाजिक उत्तरदायित्व व्यवसाय के अस्तित्व व विकास के लिए औचित्यपूर्ण है। अर्थात एक व्यवसाय का मुख्य कार्य क्या है, एक व्यवसाय का अस्तित्व किस लिए है, वो किस लिए अपने अस्तित्व में है, वो किस लिए अपने कार्यों को कर रहा है। क्योंकि एक व्यवसाय का मुख्य कार्य है समाज के लिए वस्तुओं व सेवाओं को गुणवत्ता व अच्छी कीमतों पर प्रदान करना। व्यवसाय का तो आधार ही यही है ना कि उसे समाज में लोगों को वस्तुओं व सेवाओं को उपलब्ध कराना है। ऐसे में समाज के लिए कुछ करना तो व्यवसाय का मूलभूत उद्देश्य हो गया। यह तो व्यवसाय के अस्तित्व व विकास के लिए एक आधारभूत आवश्यकता हो गई। आप सामाजिक उत्तरदायित्व को व्यवसाय से अलग ही नहीं कर सकते, क्योंकि व्यवसाय का तो काम ही यही है कि वह समाज को वस्तुओं व सेवाएँ लगातार उपलब्ध कराते रहे। तो ऐसे में सामाजिक उत्तरदायित्व व्यवसाय का एक अभिन्न अंग बनकर निकल कर आते हैं।
इनके अलावा सामाजिक उत्तरदायित्वों का पालन करना एक फर्म या व्यवसाय के दीर्घकालीन हित में होता है। कैसे? यदि एक व्यवसाय अपने सामाजिक उत्तरदायित्वों को पूरा कर रहा है तो उस व्यवसाय की लोगों या समाज की नज़रों में एक अच्छी छवि बन जाती है। धीरे धीरे लोग उस व्यवसाय को पसंद करने लगते हैं। व्यवसाय को ग्राहक मिलते हैं जो अपनी पसंद के मुताबिक उस व्यवसाय से सामान खरीदना या सेवाएँ लेना चाहते हैं। फिर कुछ ग्राहकों से वह बात धीरे धीरे आगे फैलती है। अधिक से अधिक लोगों में उस व्यवसाय की पहचान बनती है, एक अच्छी छवि बनती है। अच्छी छवि के कारण ना केवल नए ग्राहक मिलते हैं, बल्कि वो ग्राहक बने रहते हैं और नए ग्राहकों को भी जोड़ने का मौका मिलता है। तो यदि एक व्यवसाय अपने सामाजिक उत्तरदायित्व को निभा रहा है तो अच्छी छवि के कारण ना केवल उसे अभी लाभ मिलेगा, बल्कि लंबे समय तक उसे ग्राहकों का समर्थन मिलता रहेगा, उसे समाज का समर्थन मिलता रहेगा, जो कि उसके दीर्घकालीन हित में होगा। इसके अतिरिक्त व्यवसाय में कई संसाधनों का उपयोग किया जाता है, चाहे वो कच्चे माल हो, चाहे वो भूमि संसाधन हो, या वो मानव संसाधन हो। अब बताइए कि ये संसाधन व्यवसाय को कहाँ से मिलते हैं? इन संसाधनों की उपलब्धता व्यवसाय को समाज के द्वारा ही तो होती है। तो जब व्यवसाय समाज से संसाधनों को प्राप्त कर रहा है तो यह व्यवसाय की ज़िम्मेदारी है कि वह समाज के लिए कुछ करे, क्योंकि यदि समाज नहीं होगा तो व्यवसाय को अपने संसाधन भी नहीं मिलेंगे। इसलिए व्यवसाय के लिए अनिवार्य हो जाता है कि वह समाज के लिए भी कुछ करे, ताकि उसे संसाधनों की उपलब्धता बनी रहे। चौथा बिंदु है सरकारी विनियम से बचाव, यानी सरकारी नियम कानून आदि से बचाव। आज के समय में सरकारें व कानून भी बहुत सख्त हो गए हैं इस बात को लेकर कि कौन से व्यवसाय अपने उत्तरदायित्वों को, खासकर समाज के प्रति जो उत्तरदायित्व है उनको ठीक प्रकार निभा रहे हैं या नहीं निभा रहे हैं। यदि व्यवसाय अपने जरूरी उत्तरदायित्वों को नहीं निभाते तो सरकारें उन पर सख्ती करती हैं। इन सख्तियों, इन जुर्मानों या नियम कानूनों को पालन करने के लिए व्यवसायों के लिए ज़रूरी हो गया है आज के समय में कि वह अपने सामाजिक उत्तरदायित्व से मुँह ना मोड़े, बल्कि उनका खुशी से पालन करें। इसके अतिरिक्त यदि व्यवसाय अपने सामाजिक उत्तरदायित्वों को निभाते हैं तो इसका समाज पर अच्छा असर पड़ेगा। समाज में लोग व सामाजिक सुविधाएँ बेहतर बनेंगी।
जब सामाजिक सुविधाएँ बेहतर बनेंगी तो उसका सकारात्मक असर वापस व्यवसाय पर पड़ेगा कि उसे व्यवसाय करने के लिए एक अच्छा वातावरण मिलेगा। मान लीजिए किसी जगह पर लोग बीमार हैं, वहाँ की सरकारें तो छोड़िए, व्यवसायों ने भी कभी वहाँ के लोगों के स्वास्थ्य के लिए कोई कदम नहीं उठाए, जिसकी वजह से समाज में स्वास्थ्य की स्थिति खराब है। ऐसे में यदि वहाँ के व्यवसायों को अपने यहाँ काम करने के लिए कर्मचारी चाहिए होंगे तो कहाँ से मिलेंगे? यदि उन्हें अपने उत्पादों को बेचने के लिए अच्छा बाजार चाहिए होगा तो कहाँ से मिलेगा? इसीलिए यह जरूरी हो जाता है कि व्यवसाय समाज के लिए अपने दायित्वों को निभाए, क्योंकि उसका फिर समाज पर अच्छा असर पड़ेगा और फिर वह वापस व्यवसाय को ही फायदा पहुंचाएगा, क्योंकि व्यवसायों को अपनी गतिविधियों के लिए एक बेहतर वातावरण मिलेगा। अंत में यह भी एक बिंदु कहा जा सकता है कि आज समाज में जो समस्याएँ हैं, चाहे वो प्रदूषण की हो यानी पर्यावरणीय समस्याएँ हो या सामाजिक भेदभाव, आर्थिक भेदभाव हो, ऐसी कई समस्याएँ हैं जिनके लिए व्यवसायों को ही उत्तरदायी माना जाता है। तो यह कहा जाता है कि जब समस्याएँ व्यवसायों ने खड़ी की हैं तो उनका हल निकालना और समाज के लिए अपना योगदान देना भी व्यवसायों का ही उत्तरदायित्व है। तो इस प्रकार ये छह बिंदु हमें व्यवसाय के लिए सामाजिक उत्तरदायित्व की आवश्यकता को दर्शाते हैं। पहला, कि सामाजिक उत्तरदायित्व तो व्यवसाय के मूलभूत अस्तित्व का ही आधार है। दूसरा, यह व्यवसाय को दीर्घ काल में हित या लाभ पहुंचाता है। तीसरा, यह व्यवसाय में संसाधनों की निरंतर उपलब्धता बनाए रखने में सहायता करता है। चौथा, इनका पालन करने से सरकारी विनियम से बचा जा सकता है। पांचवा, यह व्यवसाय की गतिविधियों के लिए बेहतर वातावरण बना के देता है। वह छठा, व्यवसाय ने ही सामाजिक समस्याएँ खड़ी की हैं तो उन्हें ही उसका हल करना चाहिए। यह कहकर लोग सामाजिक उत्तरदायित्व को व्यवसाय का एक अभिन्न अंग मानते हैं, जो कि काफी हद तक सही भी है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इसके विपक्ष में तर्क देते हैं। इनके मुख्य तर्क इस प्रकार है। सबसे पहला, इनका मानना है कि व्यवसाय का मुख्य उद्देश्य तो लाभ अर्जित करने का है। यदि एक व्यवसाय अपना ध्यान सामाजिक उत्तरदायित्वों पर देगा तो उसका लाभ उद्देश्य जो है वो कहीं पीछे छूट जाएगा।
एक व्यवसाय का अधिकतम लाभ अर्जित करने का जो उद्देश्य है, उस पर सामाजिक उत्तरदायित्व एक अतिक्रमण पैदा करता है। ये लोग कहते हैं कि व्यवसाय को अपना ध्यान लाभ पर ही केंद्रित रखना चाहिए, उसका मुख्य उद्देश्य ही वही है। सामाजिक उत्तरदायित्वों के पीछे पड़कर हम अपना समय वहाँ लगाएँगे तो हम लाभ अर्जित नहीं कर पाएँगे या अधिकतम लाभ नहीं कमा पाएँगे। दूसरा तर्क इनका यह है कि जब व्यवसाय सामाजिक उत्तरदायित्व पर ध्यान देते हैं तो उन्हें उसके लिए पैसे भी खर्च करने पड़ते हैं। जैसे किसी व्यवसाय ने यदि कहीं कोई विद्यालय खुलवाया, पीने के पानी की व्यवस्था करवाई या ऐसा कोई भी कार्य अगर करा तो उसके लिए व्यवसाय को पैसे खर्च करने पड़ते हैं। जब एक व्यवसाय सामाजिक उत्तरदायित्व पर पैसे खर्च करता है तो उस खर्चे की भरपाई वो कहीं ना कहीं वस्तुओं व सेवाओं की कीमतों से करता है, जिसका भार अंततः उपभोक्ताओं पर ही पड़ता है। तो फिर ऐसे उत्तरदायित्वों को निभा के क्या फ़ायदा जिनका भार हम वापस उपभोक्ताओं पर ही दें। इसलिए हमें सामाजिक उत्तरदायित्व नहीं निभानी चाहिए, ऐसा ये तर्क देते हैं। तीसरा तर्क यह है कि व्यवसाय या व्यवसायिक प्रबंधक या उससे जुड़े लोग व्यवसाय करना जानते हैं, उनके अंदर सामाजिक दक्षता की कमी होती है। उन्हें ना तो इस तरह का कोई प्रशिक्षण मिला है, ना ज्ञान दिया गया है कि समाज के लिए क्या सही है क्या नहीं। उनमें से अधिकतर लोगों को ये नहीं पता होता कि समाज के लिए क्या सही है, किस सामाजिक समस्या का किस प्रकार हल किया जाएगा। तो इस तरह की दक्षता की कमी होने के वजह से व्यवसायों को इस तरफ़ नहीं जाना चाहिए, उन्हें सामाजिक उत्तरदायित्वों की तरफ़ ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि वो इसमें कुशल नहीं है। इस प्रकार के कुछ तर्क देकर यह कहा जाता है कि सामाजिक उत्तरदायित्व व्यवसाय के लिए सही नहीं है। लेकिन जैसा कि हमने देखा, ऐसे कई तर्क हैं जो सामाजिक उत्तरदायित्व को व्यवसाय के लिए अनिवार्य बताते हैं। इसलिए आज के समय में बड़े-बड़े कंपनियाँ या बड़े-बड़े फर्म, और ना केवल ये बड़े फर्म बल्कि छोटे फर्म भी इस बात को समझने लगे हैं कि यदि वो समाज के प्रति ध्यान देंगे, यदि वो अपनी समाज में छवि को बेहतर रखेंगे, तो इसका कहीं ना कहीं फायदा उनको व्यवसाय में भी मिलेगा। तो कुछ लोग इस सोच के साथ, वो कुछ लोग इस सोच के साथ भी कि समाज के लिए कुछ करना उनका नैतिक दायित्व है, अपने अपने तरीके से अपने सामाजिक उत्तरदायित्व को निभाते हैं व्यवसाय के जरिए।
अब आइए इस बात पर भी चर्चा की जाए कि सामाजिक उत्तरदायित्व के प्रकार क्या हैं, किस किस तरह से या किस किस प्रकार से हम अपने सामाजिक उत्तरदायित्व निभा सकते हैं। इसके मुख्य प्रकार इस तरह हैं। सबसे पहला आर्थिक उत्तरदायित्व। देखिए, सभी उत्तरदायित्वों में सबसे पहला उत्तरदायित्व तो यही आता है कि एक व्यवसाय को लाभ अर्जित करना है। उसके लिए उसे अपने उपभोक्ताओं को वस्तुएँ या सेवाएँ लगातार उपलब्ध करानी है, उन पर लाभ अर्जित करना है, ताकि फिर उस लाभ के कारण व्यवसाय लंबे समय तक चले। यदि लाभ ही अर्जित नहीं करेंगे तो व्यवसाय तो टिकेगा ही नहीं, और यदि व्यवसाय नहीं टिकेगा तो फिर वो आगे जाके समाज के लिए क्या कर पाएगा। इसलिए सबसे पहला उत्तरदायित्व आर्थिक उत्तरदायित्व है, जो कि व्यवसाय का अपने पूंजीपतियों या अपने ग्राहकों आदि की तरफ होता है। अब ये पूंजीपति, ग्राहक आदि भी तो समाज का हिस्सा है, तो यदि व्यवसाय लाभ अर्जित करके पूंजीपतियों को दे रहा है, उस लाभ का इस्तेमाल करके व्यवसाय को और बढ़ाया जा रहा है, उसकी शक्ति बढ़ाई जा रही है, ताकि जब व्यवसाय और शक्तिशाली हो तो और कुछ कर पाए समाज के लिए, तो यह भी एक अच्छा उत्तरदायित्व हुआ। तो यह था पहला उत्तरदायित्व कि आर्थिक रूप से व्यवसाय को समाज के लिए कुछ करना चाहिए। दूसरा कानूनी उत्तरदायित्व, इसके अंदर वो जिम्मेदारियां आती हैं जो कानून के द्वारा व्यवसाय के लिए पालन करना जरूरी होते हैं। हर देश में कई प्रकार के कानून होते हैं, जैसे श्रम कानून है। श्रम कानून यह बताते हैं कि श्रमिकों को न्यूनतम कितना भुगतान करना है, उन्हें किस प्रकार की कार्य की स्थितियां प्रदान करनी है। तो यदि एक व्यवसाय इन चीजों का पालन करता है तो वह एक तरह से अपने कानूनी उत्तरदायित्व को निभा रहा है। तो ऐसे कानूनी उत्तरदायित्व को निभाया जा सकता है। और भी इसके उदाहरण हो सकते हैं कि करों का समय पर भुगतान करना, सरकार द्वारा नए कानून जब बनाए जाते हैं तो उनको सीखना, उनका पालन करना, ये सभी चीजें करके एक व्यवसाय अपने कानूनी उत्तरदायित्व को निभाता है। इसके बाद आते हैं नैतिक उत्तरदायित्व। नैतिक उत्तरदायित्व में वो व्यवहार आते हैं जो समाज व्यवसाय से अपेक्षा करता है। कुछ चीजें ऐसी हैं जो कानून में नहीं लिखी जाएँगी, लेकिन समाज आपसे इसकी उम्मीद करता है कि आप उनका पालन करें। जैसे कि किसी भी उत्पाद का विज्ञापन देते समय हमें मनुष्यों की धार्मिक भावनाओं का आदर करना होता है। कई बार कुछ व्यवसाय अपने विज्ञापनों में धार्मिक भावनाओं की कदर नहीं करते, इसे समाज में अच्छा नहीं माना जाता है। तो इस उत्तरदायित्व को पूरा करने के लिए व्यवसाय को खुद यह देखना चाहिए कि उनकी क्या क्रिया समाज के द्वारा अपेक्षित है या क्या नहीं। तो जो चीजें समाज उनसे उम्मीद करता है उनका पालन करना व्यवसाय का नैतिक उत्तरदायित्व है।
इसके अलावा कुछ उत्तरदायित्व विवेकशील उत्तरदायित्व भी होते हैं। ये उत्तरदायित्व ऐसे उत्तरदायित्व हैं जिन्हें करने के लिए कोई व्यवसाय को नहीं कहेगा। व्यवसायों को खुद यह देखना चाहिए कि उन्हें क्या कार्य करने हैं, उन्हें अपने मन से कुछ ऐसी सुविधाएँ, कुछ ऐसी सेवाएँ समाज के लिए उपलब्ध करानी चाहिए जो समाज के हित में हो। जैसे मान लीजिए कल को यदि कहीं बाढ़ या भूकंप आता है तो वहाँ जाकर पीड़ितों की सेवा करना, सहायता करना, दान देना आदि व्यवसायों के लिए उनके विवेक पर आधारित है कि उनका उनकी सोच या उनका विवेक उन्हें इस बात के लिए क्या कहता है। कई व्यवसाय खुद ब खुद अपनी तरफ से इस तरह की स्थितियों में दान देते हैं। तो ऐसे में जो दायित्व वो निभा रहे हैं वो विवेकशील उत्तरदायित्व कहलाते हैं। तो ये चार मुख्य प्रकार के उत्तरदायित्व हमने देखे, एक आर्थिक उत्तरदायित्व, दूसरे कानूनी उत्तरदायित्व, नैतिक उत्तरदायित्व और चौथा विवेकशील उत्तरदायित्व। ये चारों उत्तरदायित्व मिलकर सामाजिक उत्तरदायित्वों का निर्माण करते हैं। अब आइए आज के भाग के अंत में हम यह भी देख लें कि व्यवसाय समाज के किन वर्गों के प्रति उत्तरदायी होता है। व्यवसाय जिन वर्गों के प्रति उत्तरदायी होता है उनमें से मुख्य वर्गों में सबसे पहले आते हैं अंशधारी व स्वामी। जैसा हमने अभी जिक्र किया कि व्यवसाय का अपने अंशधारियों, स्वामियों आदि के प्रति उत्तरदायित्व होता है कि व्यवसाय उनकी पूंजी का सही जगह पर सही तरीके से उपयोग करे या सुनिश्चित करे कि वह उस पर लाभ अर्जित कर रहा है, वह व्यवसाय की निरंतरता को बनाए रख रहा है। ऐसा कर कर अंशधारियों या स्वामियों के प्रति उत्तरदायित्व को निभाया जा सकता है। इसी प्रकार कर्मचारी गणों के प्रति भी व्यवसाय का उत्तरदायित्व होता है। कर्मचारियों को उनके काम के बदले में उचित वेतन देना, उनकी शिकायतों, उनकी समस्याओं को सुनना, ध्यान देना, उन्हें अपने व्यवसाय में कार्य के लिए अच्छी स्थितियाँ प्रदान करना, चाहे वो मानसिक स्थितियाँ हो, चाहे वो भौतिक स्थितियाँ हो, अच्छी स्थिति प्रदान करना ताकि कर्मचारी खुशी से काम करें। यह सभी चीजें व्यवसाय के कर्मचारियों के प्रति दायित्व में आते हैं। उपभोक्ताओं के प्रति दायित्व की यदि बात की जाए तो उपभोक्ताओं को अच्छी गुणवत्ता वाली वस्तुएँ व सेवाएँ उपलब्ध कराना, मिलावट ना करना, उनको उचित सूचनाएँ प्रदान करना, उनसे उचित कीमत लेना, उन्हें वस्तुओं सेवाओं के प्रति जागरूक बनाना, ऐसी चीजें व्यवसाय की उपभोक्ताओं के प्रति दायित्व में आते हैं। व अंत में सरकार व समाज के प्रति उत्तरदायित्व। सरकार के द्वारा बनाए गए कानूनों, नीतियों को पालन करना, समय पर कर का भुगतान करना, ये सरकार के प्रति उत्तरदायित्व में आते हैं।
समाज के प्रति उत्तरदायित्व में समाज के हितों को ध्यान रखना, समाज के लिए सुविधाएँ, सेवाएँ आदि प्रदान करना, ये सभी समाज के प्रति उत्तरदायित्व में आते हैं। तो आज इस भाग में ये सब सुनकर वो पढ़कर आपको लगा होगा कि सामाजिक उत्तरदायित्व तो वाकई एक बहुत विस्तृत विषय है। हमारे कई प्रकार के वर्गों के तरफ उत्तरदायित्व होते हैं, हमारे कई प्रकार के उत्तरदायित्व होते हैं, उत्तरदायित्वों के कई लाभ भी हो सकते हैं। तो इन सभी बातों को सीखकर हम यह तो समझ गए हैं कि सामाजिक उत्तरदायित्व एक महत्वपूर्ण व अनिवार्य विषय वस्तु है किसी भी व्यवसाय के लिए। अगले भाग में हम इससे जुड़े कुछ और महत्वपूर्ण पहलुओं पर चर्चा करेंगे। मैं आशा करता हूं आज का भाग आपको समझ आया होगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।